सो हे गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे कोस्ट गार्ड कट ऑफ के बारे में। यदि आपने coast guard Navik DB and GD का एग्ज़ाम दिया है फर्स्ट 2024 वाले बैच का, तो इस वाले बैच की दोस्तों कट ऑफ कितना गया ये हम आपको बताने वाले हैं कैटेगरी वाइज। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है। और अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं कराया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो एंड इस वीडियो को शेयर कर देना, ठीक है। अब बात करते हैं आपकी कट ऑफ के बारे में। नंबर एक, इस बार नेविक डीबी यानी कि डोमेस्टिक ब्रांच की कट ऑफ कितनी गई है दोस्तों। और ये तो आप जानते हैं कि 60 नंबर का पेपर होता है, ठीक है। और 60 में से दोस्तों इस बार कट ऑफ कितना गया ये हम आपको बताएं। एससी वालों की कट ऑफ गई है दोस्तों इस बार इकतालीस, ठीक है, 60 में से। यदि इतने नंबर आपके हैं तो आपने अपना एग्ज़ाम रिटन एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लिया है और आप अपने फेज़ टू की तैयारी में लग जाइए, ठीक है। जिन्हों के भी दोस्तों इकतालीस नंबर हैं और आप एससी से आते हैं, आपका सिलेक्शन हो चुका है फ़ेज़ टू के लिए, ठीक है। तो इकतालीस कट ऑफ गई है एससी वालों की और ओबीसी वालों की कट ऑफ गई है दोस्तों बयालीस, ठीक है। यदि आप ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तो इस बार कट ऑफ गया दोस्तों बयालीस, ठीक। आगे बात करते हैं दोस्तों, यदि आप जनरल से आते हैं तो जनरल वाले कट दोस्तों कट ऑफ कितनी गई है चौवालीस, ठीक है। और इस बार काफ़ी कम कट ऑफ गया है। पहले दोस्तों कट ऑफ जाती थी कोस्ट गार्ड डीबी की पचास पचपन के आसपास, ठीक है, जनरल वालों की, लेकिन पहले से भी दोस्तों काफ़ी कम कट ऑफ गया है इस बार कोस्ट गार्ड का। और ओबीसी वालों के हमने आपको बता दिया दोस्तों बयालीस कट ऑफ गई है ओबीसी वालों की, ठीक है। यदि इतने नंबर होते हैं आपके तो भाई आप शॉर्टलिस्ट कर दिए गए होंगे फ़ेज़ टू एग्ज़ाम के लिए और आप अपने तैयारी में लग जाना, ठीक है। आगे बात करते हैं दोस्तों नेविक GD की, जनरल ड्यूटी की दोस्तों इस बार कट ऑफ कितना गया है, ठीक है। तो इसका पेपर होता है 110 नंबर का और 110 नंबर से दोस्तों कितने कट ऑफ आपके होने चाहिए हम आपको बता दें। एससी वाले दोस्तों कट ऑफ कितनी गई है बासठ, ठीक है, सिक्सटी टू कट ऑफ गई है एससी वालों की। यदि इतने नंबर होंगे आपके तो आपने अपना एग्ज़ाम पास कर लिया है और आपको स्टेट टू एग्ज़ाम के लिए आगे बढ़ा दिया गया है दोस्तों। फेज़ टू यानी कि आपका जो होने वाला जनवरी में होने वाला है, तो आप उसका एग्ज़ाम दोगे। ये रिटन एग्जामिंग कट ऑफ की बात कर रहे हैं, फाइनल कट ऑफ नहीं है दोस्तों। अभी तो आपने केवल एक ही पड़ाव पार किया, अभी तो दूसरा पड़ाव भी पार करना, तीसरा पड़ाव भी पार करना है, तब जाके आप वर्दी ले पाओगे। तो Navik GD SC cut off दोस्तों कितनी गई है बासठ, ठीक है। आगे बात करते हैं दोस्तों ई डब्ल्यू एस की कट ऑफ कितनी गई है सड़सठ, सिक्सटी सेवन दोस्तों कट ऑफ गई है ई डब्ल्यू एस वालों की। कमेंट करके बताओ कि आप कौन सी कैटेगरी से आते हैं और आपके कितने नंबर हैं, आप पास हैं या फेल हैं, ठीक है, ये कमेंट जरूर करना। तो ई डब्ल्यू एस वालों की दोस्तों कट ऑफ कितनी गई है सिक्सटी सेवन और ओ बी सी वालों की दोस्तों कट ऑफ इस बार कितनी गई है सत्तर, ठीक है। पहले से भी दोस्तों काफ़ी कम कट ऑफ गया है इस बार नेविक GD का भी, तो सत्तर कट ऑफ गई है दोस्तों ओबीसी वालों की, ठीक है। ओबीसी से आप आते हैं तो सत्तर नंबर आपके होंगे दोस्तों, आपने अपना एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लिया होगा और फेज़ टू की तैयारी में आप लग जाना। एडमिट कार्ड आपके आ चुके हैं, जनवरी में दोस्तों आपका फेज़ टू होने वाला है और फेज़ टू में क्या क्या होगा ये हमने आपको पहले ही बता दिया है, वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगी, आप देख लेना। और रही बात दोस्तों आपके डॉक्यूमेंट की, डीबी यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए और उसके लिए अलग से वीडियो हम बना देंगे कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाने होंगे, ठीक है। एंड जनरल वालों की यूआरए की दोस्तों इस बार GD Cut Off कितनी गई है, बहत्तर, ठीक है, सेवेंटी टू कट ऑफ गई है जनरल वालों की। और पहले दोस्तों जनरल वालों की कट ऑफ जाती थी पचहत्तर से लेकर अस्सी के बीच एग्जामी कट ऑफ दोस्तों, लेकिन इस बार तो काफ़ी कम कट ऑफ गया है, बहत्तर कट ऑफ गया है। यदि आप जनरल कैटेगरी से आते हैं, इतने नंबर होंगे तो आपने अपना रिटन एग्जाम क्वालिफाई कर लिया होगा, तो आप अपने फेज़ टू की तैयारी में लग जाना, ठीक है। स्टेट टू आपके हमने आपको बता दिया जनवरी में होने वाले हैं, यानी कि नेक्स्ट मंथ में, तो वक्त काफ़ी कम है आपके पास, तो जितना हो सके तैयारी कीजिए। आपका दोस्तों फेज़ टू एग्ज़ाम में दौड़ होने वाली है, ठीक है। पीएफटी होगा, पीएफटी में क्या क्या होगा, सोलह सौ मीटर रनिंग होगी जो कि आपको सात मिनट में क्वालिफाई करनी होगी, पूरा कंप्लीट टाइम आपको मिलेगा सात मिनट, ठीक है। ऐसा नहीं है कि पाँच मिनट आपको दिया जा रहा है, छः मिनट आपको मिल रहा है, आर्मी की इतनी नहीं है, बिल्कुल कंप्लीट यानी कि पूरा टाइम आपको दिया जाएगा सात मिनट, जिसमें कि एक दशमलव छः किलोमीटर दौड़ आपको कंप्लीट करनी है पूरी, ठीक है। बीस उठक बैठक होगा और दस आपका पुशअप्स होगा। ये आपका दोस्तों फिजिकल में होगा, पीएफटी में होने वाला है। आपका डीबी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और आपका दोस्तों एक पासिंग टेस्ट देना होगा आपको दोस्तों, ये रख दिया गया है इस बार, ठीक है। ये क्वालिफाई करना है, इसके नंबर नहीं जोड़ेंगे। और एक आपका इनिशियल मेडिकल होगा, इसकी दोस्तों कंफर्म नहीं है, लेकिन इसमें नोटिफिकेशन में दे रखा है कि एक इनिशियल मेडिकल आपका रखा गया है, लेकिन ये पूरा कंफर्म नहीं है कि आपके स्टेट टू एग्ज़ाम में होगा। स्टेज थ्री एग्ज़ाम में आपका फाइनल मेडिकल होगा, ठीक है, एन एच चिल्का में। तो हमने कट ऑफ को लेकर बता दिया है। और कमेंट करो कि दोस्तों आप कौन सी कैटेगरी से आते हैं और आपके कैटेगरी कट ऑफ कितनी गई है, ठीक है। और जो भी हमसे कट ऑफ छूट गया है दोस्तों, हम टेलीग्राम पर आपको बता देंगे, परेशान मत होना, ठीक है। सभी कट ऑफ आपको मिलेंगे टेलीग्राम पर। तो अभी तक आपने ज्वाइन नहीं कर रखा है तो ज्वाइन जरूर कर लेना, तो हमने आपके लिए ग्रुप बना दिया है, ठीक है। कमेंट में बताइए कि आपने अपना एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है या नहीं, ठीक है। आप शॉर्टलिस्ट किए गए हैं नहीं, ये ज़रूर बता के जाना। तो जितना हमें कट ऑफ मिल पाया था हमने आपको बता दिया है। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही था दोस्तों। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं कराया तो लाइक ज़रूर कर देना, शेयर कर देना। और हाँ, चैनल पर नहीं हो, पहली बार आए हो तो छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, आप तैयारी करते रहिए, अपना ख्याल रखो। जय हिंद।